Hello everyone, welcome to LCT। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका lct में, learning campus tutorial में। उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। इस वीडियो के अंदर हम sources of history of Kashmir को डिस्कस करेंगे। वैसे तो मैंने इसके ऊपर पहले भी वीडियो बनाई थी, लेकिन कुछ मुझे उस वीडियो पे कोई सेटिस्फेक्शन नहीं थी क्योंकि उसकी ऑडियो क्वालिटी भी अच्छी नहीं थी, वीडियो क्वालिटी भी वो अच्छी नहीं थी, तो इसलिए मैंने सोचा कि इसके ऊपर एक दोबारा से एक नई अपडेटेड वीडियो बनाऊं। उसके अलावा बहुत सारे ऐसे history of kashmir के ऊपर लेक्चर्स जो मैंने डिलीट किए थे उनके ऊपर भी मैं वीडियोस लेकर आऊँगा और इस सीरीज़ को भी कंप्लीट कर देंगे। टाइम नहीं मिल पा रहा है क्योंकि मुझे खुद कभी थोड़ा काफ़ी ज़्यादा, थोड़ा क्या काफ़ी ज़्यादा मुझे खुद का भी पढ़ना होता है। और कोशिश करूँगा कश्मीर के ऊपर जितना भी है, चाहे history of kashmir हो, ज्योग्राफी ऑफ कश्मीर हो, पॉलिटी हो, इकॉनमी हो, ओवरऑल कश्मीर का जितना भी इम्पोर्टेंट है, स्पेशली जो JKSSB पूछती है, वो सारा मैं कंप्लीट करवा दूँ। और वैसे मैंने स्लाइड्स बना के रखी हैं, लेकिन मुझे लेक्चर बनाने का टाइम नहीं मिलता, तो टाइम के साथ साथ जैसे जैसे मुझे टाइम मिलेगा उनके ऊपर भी मैं लेक्चर लेकर आऊँगा। history of kashmir को भी कंप्लीट कर दूँगा, ज्योग्राफी को भी कंप्लीट करवा दूँगा, इकॉनमी को भी कंप्लीट करवा दूँगा, पॉलिटी को भी कंप्लीट करवा दूँगा। मैं मैं बात कर रहा हूँ J&K की। ओके, तो इस वीडियो के अंदर sources of history of Kashmir को हम डिस्कस करेंगे। इंपॉर्टेंट रहता है एग्जाम पर्सपेक्टिव से क्योंकि अलग अलग बुक्स के नाम पूछे जाते हैं। तो स्टार्ट करते हैं sources of history of Kashmir, यानी history of kashmir, जो कश्मीर का हम हिस्ट्री पढ़ रहे हैं इसके सोर्स क्या है, कैसे हमें history of kashmir की इंफॉर्मेशन मिलती है, सिंपल सी बात है। तो देखिए इसमें आपको क्या याद रख लेना है, एंशिएंट history of kashmir की अगर हम बात करेंगे तो हमें एंशिएंट history of kashmir यानी काफ़ी पुराने टाइम की जो इन्फॉर्मेशन है history of kashmir की, वो इन्फॉर्मेशन हमें कैसे मिलती है। तो सबसे जो पुराना सोर्स है, जो अर्लीस्ट सोर्स आप कह सकते हो, ओल्डेस्ट सोर्स जो आप कहोगे history of kashmir का, यानी उससे पुरानी और कोई बुक नहीं है जो हमें कश्मीर की इन्फॉर्मेशन दे, कश्मीर की हिस्ट्री के ऊपर इन्फॉर्मेशन दे। जो सबसे पुरानी बुक है हमारे पास, oldest book of history of Kashmir, वो है नीलमत पुराण। ओके, तो नीलमत पुराण जो है ये सबसे पुरानी बुक है, ओल्डेस्ट बुक है अबाउट history of kashmir. और इसके अगर हम ऑथर की बात करें तो इसका जो ऑथर है वो अननोन है। देखिए दो क्वेश्चन यहाँ से निकल जाते हैं। दो क्वेश्चन कैसे? क्वेश्चन ऐसे आ सकता है कि बताओ नीचे दी गई जो बुक्स हैं इनमें से किस बुक का ऑथर अननोन है, हमें मालूम नहीं वो कौन है, किसने लिखी है, क्योंकि बुक काफ़ी ज़्यादा पुरानी है, ऑथर का मालूम नहीं हमें कौन है, तो यहीं से निकल जाता है, नीलमत पुराण आ जाएगा आपका आंसर। इसी तरह से ये पूछा जा सकता है कि ओल्डेस्ट बुक कौन सी history of kashmir के ऊपर, तो वो कौन सी आ गई, नीलमत पुराण।
अब इसके अलावा आपको क्या याद रखना है, नीलमत पुराण हमें बताती है कि यहाँ के जो कश्मीर के ओरिजिनल रेजिडेंट्स हुआ करते थे, वो ओरिजिनल रेजिडेंट्स कौन थे? नागाज हुआ करते थे। आप ये समझ लीजिए नागाज एक तरह की एथनिसिटी समझ लीजिए, ठीक है। तो नागाज एक तरह की एथनिसिटी समझ लीजिए जो यहाँ के ओरिजिनल रेजिडेंट्स थे, और उनको नागाज को यहाँ पे रिप्लेस किसने किया? रिप्लेस किया था आर्यंस, यानी नागाज के बाद यहाँ पे आर्यंस आए थे, सिंपल सी बात है। उसके बाद सतीसर लेक की ये बात करती है। ओके, देखिए इससे कितने क्वेश्चन बन रहे हैं। एक तो आपका ये बन गया कि सबसे ओल्डेस्ट बुक कौन सी है History Of Kashmir के ऊपर, वो आ गया नीलमत पुराण। किस बुक का ऑथर अननोन है, तो नीलमत पुराण का ऑथर अननोन है। उसके बाद कौन सी बुक हमें बताती है कि यहाँ के जो ओरिजिनल रेजिडेंट्स थे वो नागाज थे, तो ये इन्फॉर्मेशन कौन सी बुक देती है? नीलमत पुराण देती है। साथ ही साथ ये अगर पूछा जाए कि बताओ भाई प्री राजतरंगिणी ईरा, राजतरंगिणी के बारे में अभी हम पढ़ेंगे, तो प्री राजतरंगिणी ईरा की अगर बात करेंगे तो प्री राजतरंगिणी ईरा की इन्फॉर्मेशन कौन सी बुक देती है? नीलमत पुराण देती है। सतीसर लेक का रेफरेंस हमें किस बुक से मिलता है, तो वो हमें नीलमत पुराण से मिलता है। सतीसर लेक की आपने कहानी सुनी होगी, एक कहानी है कि भाई पूरा का पूरा कश्मीर जो है वो एक टाइम पे एक बहुत बड़ी लेक हुआ करता था, और बाद में यहाँ पे एक डेमन की भी कहानी है, फिर एक ऋषि आए, ओके, उन ऋषि ने उस डेमन को I think ख़त्म कर दिया, और उसके बाद फिर ये जितना भी इस वैली के अंदर पानी था उसको ड्रेन आउट कर दिया, और यहाँ पे कश्मीर की वैली जो है उस तरह से उसका ओरिजिन हुआ। कुछ ऐसी जैसी कहानी मुझे अच्छे से याद नहीं है, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इतना याद रख लेना कि सतीसर लेक की जो कहानी है वो रेफरेंस हमें सतीसर लेक का कहाँ मिलता है, किस बुक में मिलता है, तो नीलमत पुराण में मिलता है, ठीक है। उसके बाद हम बात करें तो राजतरंगिणी, कलहंस राजतरंगिणी सुना होगा नाम, इसका ऑथर कौन है? पंडित कलहन, या कहीं पे कलहन लिखा होगा या कलहन पंडित या पंडित कलहन, एक ही बात है। कलहन कौन था, तो इसे कंसिडर किया जाता फर्स्ट हिस्टोरियन ऑफ कश्मीर। अब देखिए राजतरंगिणी से पहले नीलमत पुराण लिखी गई है, लेकिन इसका जो ऑथर है वो अननोन है। तो जो पहला ऑथर हमें किसी बुक का मिलता है वो मिलता है कलहन, तो इसीलिए इसको फर्स्ट हिस्टोरियन ऑफ कश्मीर कहा जाता है। वैसे अगर देखा जाए प्रैक्टिकली तो फर्स्ट हिस्टोरियन तो अननोन ही है, उसका तो नाम ही मालूम नहीं है, लेकिन अगर नाम पूछा जाए कि फर्स्ट हिस्टोरियन ऑफ कश्मीर कौन है तो वो कलहन रहेगा। ओके, राजतरंगिणी का मीनिंग क्या है? रिवर ऑफ किंग्स, क्योंकि इसमें बहुत सारे किंग्स की इंफॉर्मेशन दी हुई है। आप देखोगे right from the Mahabharata time to Sangram Dev, Sangram Dev के बारे में हमने आगे पढ़ना है। संग्राम देव तक, महाभारत टाइम पीरियड से लेकर संग्राम देव तक जितने रूलर आए उसकी इंफॉर्मेशन दी हुई है इस बुक के अंदर, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्या है इसके अंदर, एक तो लिखी किसने है, मीनिंग क्या है इसका, उसके बाद कंप्लीट इसको कब किया गया? देखो इसमें डेट दी है 1149 टू 50, एंशंट इंडिया की डेट है। ओके, एंशंट टाइम पीरियड की डेट है। एक बुक पे कुछ मिलेगी, दूसरी बुक पे कुछ मिलेगी, तो डेट याद रखना ज़रूरी नहीं है। हाँ, सेंचुरी याद अगर रखोगे, ट्वेल्थ सेंचुरी की बात है, लेकिन उसमें भी जो इम्पोर्टेंट बात, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बात याद रखने की है वो ये है कि भाई राजतरंगिणी को किसके टाइम पीरियड पे कंप्लीट किया गया। तो जयासिम्हा जो लोहारा डायनेस्टी का रूलर था, लोहारा डायनेस्टी के बारे में हम पढ़ेंगे। लोहारा डायनेस्टी का जो रूलर था जयासिम्हा, उसके टाइम पीरियड पे राजतरंगिणी को कंप्लीट किया गया है। ये इंपॉर्टेंट बात है। अब इसको ओरिजिनली किस लैंग्वेज में लिखा गया था? संस्कृत में लिखा गया था। बाद में इसका पर्शियन ट्रांसलेशन किया जाता है मुल्ला अहमद के द्वारा, और किसके टाइम पीरियड पे किया जाता है? सुल्तान जैनुल आबदीन। सुल्तान जैनुल आबदीन के ऊपर डिटेल्ड लेक्चर है। डिटेल्ड मतलब जो जितना ज़रूरी है मैं उतनी ही चीज़ डाल देता हूँ, एक्स्ट्रा मैं कुछ नहीं डालता। एग्जाम के पर्सपेक्टिव से जो इंपॉर्टेंट है वही डाल दूंगा। ओके, मैं किसी उनके किसी एक्सपेडिशन की कहानी फालतू में नहीं डालूंगा। ओके, किसी कन्क्विस्ट की कहानी फालतू में नहीं डालूंगा जो किसी काम की नहीं है। जो चीज़ इंपॉर्टेंट होगी, जो चीज़ पूछी जाती है, जिसके ऊपर ऑब्जेक्टिव बनने के चांसेस होते हैं, उतना ही मैं डाल देता हूँ। तो यहाँ पे देखो एक एक पॉइंट के ऊपर एक एक ऑब्जेक्टिव बनता है यहाँ पे। तो ओरिजिनली किस में लिखा गया था? संस्कृत में लिखा गया था। बाद में मुल्ला अहमद के द्वारा इसका पर्शियन ट्रांसलेशन किया जाता है, और पर्शियन ट्रांसलेशन जो हुआ था किस किंग के टाइम पीरियड में हुआ था? सुल्तान जैनुल आबदीन के टाइम पीरियड में। ओरिजिनली किसके टाइम पीरियड में लिखा गया था? जयासिम्हा ऑफ लोहारा डायनेस्टी। ठीक है। अच्छा, इंग्लिश ट्रांसलेशन एक ऑस्टिन नाम का एक राइटर था, नाइनटीथ सेंचुरी में उसने इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन भी कर लिया था। ये भी इंपॉर्टेंट बात है। ओके, अब उसके बाद देखिए बहुत सारी बुक्स हैं, बहुत सारे सोर्सेज हैं, आपको history of kashmir के बारे में बहुत सारे सोर्सेज मिलेंगे। सबको पढ़ना ज़रूरी नहीं है, सबको याद रखना भी ज़रूरी नहीं है, बस जो मैं यहाँ पे बताऊंगा उतना ही याद कर लोगे, that will be enough. तारीख़ कश्मीर की अगर हम बात करें, देखिए इस नाम की बुक तारीख़ कश्मीर नाम की बुक बहुत सारे ऑथर्स ने लिखी हुई है, तो मैंने कुछ नाम यहाँ पे इकट्ठे किए हैं जो फेमस है। मलिक हैदर की बात आती है, मलिक हैदर ने तारीख़ कश्मीर लिखी, जो क्या थे, यूसुफ शाह चक के टाइम पे एक दरबारी, आप कह सकते हैं एक दरबारी थे, उनके कोर्ट में हुआ करते थे, उन्होंने तारीख़ कश्मीर लिखी थी। फिर सईद अली का नाम भी आता है, इन्होंने भी तारीख़ कश्मीर के नाम पे किताब लिखी थी। हसन अली के नाम, हसन भी अली, ओके, इन्होंने भी तारीख़ कश्मीर के नाम के ऊपर, मतलब इस नाम से किताब लिखी थी जहांगीर के टाइम पीरियड में। बाद में नारायण कौल अजीज़, इन्होंने भी तारीख़ कश्मीर के नाम से बुक लिखी थी। ओके, तो कहीं आपको दिख कर आएगा कि तारीख़ कश्मीर रिटर्न बाय सईद अली, दूसरी बुक पे लिखा आएगा तारीख़ कश्मीर रिटर्न बाय हसन अली, तो बंदा कंफ्यूज हो जाता है यार किसने लिखी है, मलिक हैदर ने लिखी है, सईद अली ने लिखी है, हसन भी नहीं। इसलिए मैंने जितने अलग अलग बुक्स में जो नाम दिए थे वो मैंने यहाँ पे लिख लिए हैं, तो ऑप्शन में कोई भी आ जाएगा उस हिसाब से आंसर दे देना, कोई कंफ्यूजन नहीं हो सकता। अगर चार ऑप्शन का क्वेश्चन हो, option A Malik Haider, option B Sayyid Ali, option C Hasan B Ali और ऑप्शन डी जो है वो डेफिनेटली फिर आफलाब दिया वो होगा। ओके, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। ये तो हो गई तारीख़ कश्मीर, ठीक है। फिर है एक तवारीख़ कश्मीर, इसको किसने लिखा है? इसको लिखा है मौलवी गुलाम हुसैन ने। मौलवी गुलाम हुसैन ने इसको लिखा है और इसको कितना लिखा है? तीन वॉल्यूम, थ्री वॉल्यूम्स के अंदर लिखा है। ये किसकी इन्फॉर्मेशन देता है? पॉलिटिकल सिचुएशन कश्मीर की कैसी थी, history of kashmir की इन्फॉर्मेशन देता है, geography of Kashmir, art and craft of Kashmir, उसकी इन्फॉर्मेशन देता है। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट बात है इस बुक की वो ये कि कश्मीर में 1875 टू 76 की ये बात करता कि उस टाइम पे फेमाइन आया था। ये कौन बात करता है? तवारीख़ कश्मीर। उस टाइम पे फेमाइन आया था और साथ ही साथ इसमें यह भी बताया गया कि इस तरह के फेमाइन से, इस तरह के डिज़ास्टर से हम फ्यूचर में कैसे बचेंगे, उसके प्रिवेंटिव मेजर भी इस बुक के अंदर दिए हुए हैं तवारीख़ कश्मीर से। तो ये एक सरप्लस इन्फॉर्मेशन थी जो जानना ज़रूरी है। क्वेश्चन आ सकता है कि बताओ भाई 1875-76 फेमाइन इन कश्मीर ये किस बुक में लिखा गया है और उसका ऑथर कौन है, इस तरह से क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। वक्त कश्मीर की अगर मैं बात करूं तो वक्त कश्मीर ख्वाजा मोहम्मद आज़म कोल ने लिखी है 1748। अगेन मैं बता दूं, देखो डेट इंपॉर्टेंट नहीं है, एग्जैक्ट डेट आपसे कोई नहीं पूछने वाला। दशक अगर याद रखोगे, सेंचुरी अगर याद रखोगे, ओके, तो सेंचुरी कौन सी? एटीथ सेंचुरी है, एटीथ सेंचुरी में लिखी गई है वक्त कश्मीर। ओके, इन्फॉर्मेशन किस चीज़ की देती है भाई? रिलीजियस और सोशल ट्रेंड उस वक्त कश्मीर में कैसे थे उसकी इन्फॉर्मेशन देती है। हाँ, मुगल्स के अंदर लिटरेरी अचीवमेंट्स क्या क्या की कश्मीर ने, इसकी इन्फॉर्मेशन भी वक्त कश्मीर हमें देता है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक चीज़ें क्लियर होंगी। फिर इसके बाद जो बुक्स हैं, कुछ याद नहीं रखना, ऑथर्स के नाम याद रख लेना। तारीख़ रुश्दी मिर्ज़ा हैदर ने लिखी है। उसके बाद तारीख़ हसन हसन शाह ने लिखी है। तारीख़ किश्तवाड़, ठीक है ना, किश्तवाड़ याद रख लेना, ये किसने लिखी है? शोजी धर ने लिखी है। मुख्तसर तारीख़ कश्मीर ये किसने लिखी है? ये स्पेस डालना भूल गए, यहाँ पे स्पेस है बीच में, पंडित बीरबल कचरू इन्होंने लिखी है। किसके टाइम पे? महाराजा रंजीत सिंह के टाइम पे लिखी हुई है। तो ये थोड़ी सी सरप्लस इन्फॉर्मेशन इसके बारे में ये याद कर रख लेना। ओके, ऐसे क्वेश्चन आ सकता है कि भाई मुख्तसर तारीख़ कश्मीर किसके टाइम पीरियड पे लिखी गई है, तो महाराजा रंजीत सिंह जी के टाइम पीरियड में मुख्तसर तारीख़ कश्मीर पंडित बीरबल कचरू के द्वारा लिखी गई है। उसके बाद आतिश चिनार का नाम आपने सुना होगा, इस बुक को लिखा है शेख अब्दुल्ला ने। ठीक है, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। आगे बढ़ते हैं, फॉरेन अकाउंट्स की हम बात करते हैं।
फॉरेन अकाउंट्स की बात करें तो जो फर्स्ट मेंशन मिलता है, देखिए मेरे ख्याल से ये इंपॉर्टेंट बात है, फर्स्ट मेंशन जो कश्मीर का हमें मिलता है कहीं बाहर किसी फॉरेन अकाउंट में, ऐसे तो हमने देख लिया नीलमत पुराण में हमें लग गया पता कश्मीर के बारे में, लेकिन अगर हम फॉरेन अकाउंट्स की बात करें तो फॉरेन अकाउंट्स में पॉलिमी ज्योग्राफी जो है वो हमें इंफॉर्मेशन देता है कश्मीर के बारे में। फॉरेन अकाउंट्स में सबसे पहले अगर कहीं मिलता है तो पॉलिमी ज्योग्राफी, कोई इसको पॉलिमी ज्योग्राफी पढ़ता है, कोई टॉलमी ज्योग्राफी पढ़ता है, कोई टॉलमी ज्योग्राफी पढ़ता है। स्पेलिंग याद रख लेना, प्रोनाउंसिएशन अलग अलग मिल जाएंगी। ओके, अच्छा, हीरोडोटस, इसका नाम सुना होगा, ये फादर ऑफ हिस्ट्री हैं। इन्होंने भी एक सिटी का मेंशन किया है, कैस्पैथरोस, कैस्पैथरोस नाम की एक सिटी का मेंशन किया है अपने बुक के अंदर, अपने पेपर्स के अंदर। तो ये जो कैस्पैथरोस नाम की सिटी का इन्होंने मेंशन किया है, इसके जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर बयान किए हैं, जो लिखे गए हैं, वो कश्मीर के साथ रिजेंबल करते हैं। तो इसलिए कहा जाता है कि वो जो कैस्पैथरोस नाम की सिटी है वो कश्मीर के बारे में ही इन्होंने मोस्ट प्रोबेबली कश्मीर के बारे में ही उन्होंने मेंशन किया होगा। ठीक है, उसके बाद ह्यूनसेंग का नाम सुना होगा history of kashmir में, एंशिएंट हिस्ट्री ऑफ इंडिया में भी आता है। ह्यूनसेंग जो चाइनीज़ ट्रैवलर थे, यहाँ पे आए थे कश्मीर में, 631 टू 34 का टाइम पीरियड है। ओके, यानी सेवन्थ सेंचुरी की बात हो रही है। इन्होंने क्या काम किया था, इन्होंने history of kashmir के ऊपर लिखा था, कश्मीर के बारे में लिखा था। इवन कि इन्होंने कश्मीर के जो रूट्स हैं, रास्ते जो हैं, उनके बारे में भी काफ़ी एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन दी थी, अंदर आने के रास्ते, बाहर जाने के रास्ते, ओके, उसके बारे में लिखा हुआ था। उस वक्त जो किंगडम था उसकी ज्योग्राफिक बाउंड्रीज़ के बारे में भी इंफॉर्मेशन दी हुई कि अभी जो प्रेजेंटली यहाँ पे किंग है इसकी बाउंड्रीज़ कहाँ तक है, कितना एक्सटेंशन है, कितना एक्सटेंड है, उसके बारे में कहा था। अल बैरूनी का भी हम एंशिएंट हिस्ट्री में पढ़ते हैं, अर्ली मेडिवल हिस्ट्री आप कह सकते हैं इंडिया की, उसमें हम पढ़ते हैं। तारीख़ हिंद जिनकी काफ़ी फेमस बुक है, उसके अंदर इन्होंने कश्मीर के बारे में लिखा था। लेकिन इतना याद रख लेना, देखिए नॉर्थ इंडिया में तो आए थे, महमूद गजनी का जब टाइम पीरियड पढ़ते हैं उसमें इनका मेंशन मिलता है, उनके साथ थे, महमूद गजनी के साथ थे ये अल बैरूनी। तो इन्होंने क्या काम किया था, इन्होंने खुद तो पर्सनली कभी कश्मीर ये आए नहीं थे, ये बात याद रख लेना, पर्सनली ये कभी खुद कश्मीर नहीं आए, लेकिन इन्होंने लोगों से सुना था। ये जब नॉर्थ इंडिया में आए थे, इन्होंने लोगों से मिला, बातचीत इन्होंने की, कश्मीर के बारे में इन्होंने सुना और ये काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर हुए। इन्होंने अपनी बुक अल, ये सॉरी तारीख़ हिंद में कश्मीर का मेंशन किया है। ठीक है, उसके बाद इंपॉर्टेंट है सर वॉल्टर लॉरेंस, इन्होंने वैली ऑफ कश्मीर के ऊपर बुक लिखी है। लद्दाख की हिस्ट्री के ऊपर the land of lamas Alexander Cunningham ने लिखी है। लैंड ऑफ हिल जो जे एंड के की हिस्ट्री के बारे में इंफॉर्मेशन देती है।
जेसी स्मिथ ने वो बुक लिखी हुई है। ठीक है, तो ये थे फॉरेन अकाउंट्स। इस तरह से जो sources of history of Kashmir, जितना मेरे ख्याल से इंपॉर्टेंट था उतना मैंने बता दिया, ज़्यादा इसमें घुसने की ज़रूरत नहीं है अंदर। हाँ, आप अगर कोई बुक लेकर पढ़ रहे हो, कोई दूसरी बुक है, आपको लग रहा है कोई चीज़ आपको अपने हिसाब से इंपॉर्टेंट लग रही है, कर देना, नोट्स कर देना। मेरे ख्याल से history of kashmir उतनी लंबी नहीं है, पर्सनल नोट्स बना लेना, इन स्लाइड्स को लेकर भी नोट कर लेना अच्छा रहेगा, क्योंकि जो हम चीज़ खुद लिखते हैं, देखो मेरी क्या आदत है मैं आपको बताऊंगा, मैं जब तक चीज़ लिखता नहीं मुझे वो याद रहती नहीं है। तो आई थिंक अब अपनी अपनी स्ट्रेटजी होती है, लेकिन मैं मानता हूँ कि मैक्सिमम लोगों के साथ ऐसा होता है कि यार चीज़ों को लिख कर ही वो बातें याद रहती हैं। तो इसके भी नोट्स बनाकर लिख लेना अच्छा रहेगा, आपके पास पड़ा रहेगा। पेपर टाइम पर रिवीजन होती है, जो अपने हाथ से लिखे हुए नोट्स होते हैं उनको रिवाइज़ करना ज़्यादा आसान होता है। तो इसके बाद बाकी जो लेक्चर आएंगे history of kashmir के ऊपर, उनको भी टाइम के साथ साथ उनको भी मैं लेकर आऊँगा। और जैसे मैंने कहा कि जे एंड के के रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं, चाहे ज्योग्राफी हो, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स हो, उनके पर मैं लेक्चर लेकर आऊँगा। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको लेक्चर पसंद आया होगा, मैंने जस्टिस किया होगा इस लेक्चर के साथ। Thank you so much, bye bye, take care.